नमस्कार, मैं जिगीषा, jigisha's Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम nimbu ka khatta mithha aachar बनाएँगे। ये अचार छोटे से लेके बड़े सबको ये बहुत पसंद आएगा। और अभी विंटर सीजन में मार्केट में बहुत सारे नींबू आए हैं, तो आप मेरी रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करें। और रेसिपी देखने के बाद अगर रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। सब्सक्राइब करने के बाद बाजू में जो बेल आइकन आता है उस पर भी प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली सारी रेसिपी के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलो बनाते हैं nimbu ka khatta mithha aachar। यहाँ पर मैंने 500 ग्राम नींबू लिए हैं और ये बड़ी साइज के हैं लेकिन पतली छाल के हैं। तो मैं दो से तीन बार पानी बदल के इसको अच्छे से वॉश कर लूँगी। अब हम इसे एक साफ कपड़े से पोंछ लेंगे। तो नींबू का अचार बनाने के लिए आपको पतली छाल वाले नींबू लेने हैं। अगर आपने मोटी छाल वाले नींबू लिए तो नींबू का जो अचार है उसमें थोड़ा कड़वापन आ जाता है। अब हम नींबू को कट करेंगे। तो एक नींबू के आठ पीसेस करूँगी और सारे नींबू से मैं इस तरह से बीज भी निकाल दूँगी। अगर आपके नींबू छोटे हैं तो आप चार पीसेस भी कर सकते हैं। तो सारे नींबू को मैंने कट कर लिया है और इसमें से बीज भी निकाल दिए हैं। अब हम एक बड़े बाउल में नींबू के पीसेस को डालेंगे और इसके अंदर में दो से तीन छोटी चम्मच जितना नमक डालूँगी और एक छोटी चम्मच जितनी हल्दी पाउडर। तो इस तरह से पहले हम थोड़ा-थोड़ा डालेंगे और इसको मिक्स करेंगे। फिर से इसके अंदर मैं थोड़ा नमक डालूंगी। इस तरह से मैं फुल स्पून नहीं भरती हूँ, आप देखिए थोड़ा-थोड़ा ही चम्मच में लेके डालती हूँ। तो इस तरह से हम दो से तीन छोटी चम्मच जितना नमक डालेंगे। आप कम भी डाल सकते हैं। इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब मैं एक कांच की जार में इस पीसेस को डाल दूंगी। सारे नींबू के पीसेस को मैंने कांच की जार में डाल दिया है। अब हम इसका ढक्कन लगा देंगे। ढक्कन को हमें एकदम टाइट लगाना है और हमें इसी तरह से इसको रोज दिन में दो से तीन बार हिलाना है। ध्यान रखें एक भी दिन छूट ना जाए। दिन में दो से तीन बार इस तरह से हमें इसको हिलाना है और ढक्कन को हमें बिल्कुल भी खोलना नहीं है। पंद्रह से बीस दिन तक हम ढक्कन को बिल्कुल नहीं खोलेंगे और इसी तरह से दो से तीन बार दिन में हिलाएंगे।
पंद्रह दिन हो गए हैं, मैंने डेली इसको इस तरह से दिन में दो से तीन बार हिलाया था। अब हम इसका ढक्कन खोलेंगे और मैं एक पीस को आपको तोड़ के दिखाऊँगी कि एकदम सॉफ्ट हो गया है और तुरंत ही ये टूट जाता है। तो नींबू हमारे अच्छे से गल गए हैं। यहाँ पर मैंने एक बाउल में एक छोटी चम्मच जितनी हींग डाले हैं और इसके अंदर मैं दो चम्मच जितना गुनगुना ऑयल डालूँगी। ये मूंगफली का तेल है, एकदम गर्म नहीं है लेकिन गुनगुना सा गर्म है। तो अब हम इस ऑयल के अंदर डालेंगे एक छोटी चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर। गुजराती में हम मरी बोलते हैं ब्लैक पेपर को। तो मरी को मैंने कूट के इस तरह से डाल दिया है और अब मैं इसके अंदर डालूँगी दो से तीन छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। ये कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है, इससे रंग बहुत ही अच्छा आता है और ये स्वाद में तीखा भी नहीं लगता है। तो अब नींबू को हम इसके अंदर डाल देंगे। नींबू को डालते समय आपको ध्यान रखना है कि ऑयल बिल्कुल भी गर्म नहीं होना चाहिए। ऑयल जब ठंडा हो जाए तब भी हमें नींबू को इसके अंदर डालना है। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसके अंदर भुना हुआ जीरा पाउडर डालेंगे। तो एक छोटी चम्मच ये जीरा पाउडर मैंने डाल दिया है, मिला लेंगे। अब मैं इसमें एक छोटी कटोरी गुड़ डालूँगी। गुड़ को मैंने पतला पतला सा इस तरह से कट कर लिया था, तो बस इसी तरह से गुड़ को कट करके डालें। आप कम या ज़्यादा अपने पसंद के अनुसार डालें। अब इस तरह से हमें इसको थोड़ी देर दो से तीन मिनट के लिए इस तरह से मिक्स करते रहना है। तो गुड़ हमारा अच्छे से पिघल गया है, आप देख सकते हैं। तो इसी तरह से हम इसको दो से तीन मिनट के लिए लगातार हिलाएँगे तो गुड़ काफ़ी सारा पिघल जाता है। अब मैं ढक्कन लगा के इसी बाउल में दो दिन के लिए इस अचार को रखूँगी और दिन में दो बार इस तरह से हम इसको हिलाएँगे। इसके बाद हम इसको एक कांच की साफ जार में भर देंगे। बाउल के अंदर रखने से हम इसको अच्छे से हिला सकते हैं, इसलिए मैं दो दिन के लिए इस बाउल के अंदर ही अचार को रखूँगी और ढक्कन लगा दूँगी।
अभी मैं इसको ढक्कन लगा के दो दिन के लिए बाउल में रखूँगी और दो दिन के बाद इस अचार को एक स्टरीलाइज की हुई कांच की जार में अचार को मैं डाल दूँगी और अचार के ऊपर हमें ऑयल डालना है। तो ऑयल आप कोई भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं। मैं ऑयल डालूँगी मूंगफली का। तो मूंगफली के ऑयल को गर्म करके ठंडा होने के बाद इस अचार में हमें डालना होगा। तो दो दिन के बाद मैंने अचार को कांच की एक स्टरीलाइज की हुई जार में डाल दिया है। आप देख सकते हैं, ये देखने में ही कितना टेस्टी लगता है। फ्रेंड्स, अचार के अंदर मैंने ऑयल भी डाल दिया है। तो ऑयल को आप पहले गर्म करें और जब ऑयल ठंडा हो जाए, इसके बाद में ही अचार में डालें। अगर आप अचार को लंबे समय तक स्टोर करना चाहते हैं तो अचार के ऊपर तक ऑयल होना बहुत ही ज़रूरी है। और आप जब भी अचार को निकालें, एक साफ़ सुथरे सूखे चम्मच से निकालें और तुरंत ही अचार की जार को ढक्कन से अच्छे से बंद कर ले। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी? अगर रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलो मिलते हैं फिर एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।